नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे खरमास के बारे में। 15 दिसंबर से खरमास शुरू होने वाला है। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार इस महीने को शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए इस महीने में कोई भी शुभ कार्य नहीं होते हैं। इस महीने को मलमास या फिर खरमास के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि देवगुरु की दिव्यता से संपन्न पौष यानी कि पूस का महीना आध्यात्मिक रूप से खुद को संपन्न और उन्नत बनाने का महीना है। इसे ऋषियों ने खरमास या फिर मलमास नाम दिया है, ताकि सांसारिक कामों से मुक्त होकर पूरे महीने को लोग आध्यात्मिक लाभ के लिए कर्म करें। जब सूर्य देव गुरु की राशि धनु या फिर मीन में विराजमान होते हैं, उस समय को खरमास कहा जाता है। पौष खरमास का मास है। इसमें किसी भी तरह के मांगलिक कार्य, विवाह, यज्ञोपवीत या फिर किसी भी तरह के संस्कार नहीं किए जाते हैं। तीर्थ स्थल की यात्रा करने के लिए खरमास सबसे उत्तम महीना माना जाता है। कब से कब तक रहेगा खरमास? खरमास 15 दिसंबर 2021 से 14 जनवरी 2022 तक रहेगा। ऐसे में इस दौरान कोई भी शुभ कार्य करना मना होता है। खरमास में न करें यह काम। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार इस दौरान नई चीज़ों जैसे कि घर, प्लॉट, गाड़ी आदि की खरीदारी नहीं करनी चाहिए। इस महीने में घर निर्माण का कार्य या फिर घर निर्माण से संबंधित चीज़ें नहीं खरीदनी चाहिए। इस पूरे महीने में शादी, सगाई और गृह प्रवेश जैसे धार्मिक या फिर मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए। खरमास को लेकर एक प्रचलित पौराणिक कथा प्रचलित है, जिसमें भगवान सूर्यदेव सात घोड़ों के रथ पर सवार होकर लगातार ब्रह्मांड की परिक्रमा करते हैं। सूर्यदेव को कहीं भी रुकने की इजाज़त नहीं है, लेकिन रथ से जुड़े घोड़े लगातार चलने और विश्राम न मिलने के कारण थक जाते हैं। घोड़ों की ऐसी हालत देख सूर्यदेव का मन भी डोल जाता है और घोड़ों को तालाब के किनारे ले जाते हैं। लेकिन सूर्यदेव को भी तभी एक आभास हुआ कि अगर रथ रुक गया तो अनर्थ हो जाएगा। जब वे तालाब के पास पहुंचे तो देखा कि वहां दो खर मौजूद है। भगवान सूर्यदेव ने घोड़ों को पानी पीने और विश्राम देने के लिए वहां पे छोड़ दिया और खर यानी कि गधों को रथ में जोड़कर आगे बढ़ गए। गधों को रथ खींचने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। इस दौरान रथ की गति भी हल्की हल्की यानी कि धीरे धीरे चल रही थी। जैसे जैसे सूर्यदेव इस दौरान एक मास का चक्र पूरा करते हैं, इस बीच घोड़े भी विश्राम कर चुके होते हैं। इसके बाद सूर्य का रथ फिर से अपनी गति में लौट आता है। इस तरह से हर साल ये क्रम चलता रहता है और इसीलिए हर साल खरमास लगता है। तो हमने अपने जाना कि आखिर खरमास लगता कैसे है। इसका जो है हिंदू धर्म के अनुसार पौराणिक मान्यताएं हैं। इसके अनुसार जो है हर साल जो है पौष का महीना यानी कि जो पूस का महीना है वो खरमास के रूप में जाना जाता है। और इस दौरान माना यह जाता है कि सभी देवतागण जो है वो यात्रा पर होते हैं और लोगों को जो है यह भी कहा गया है कि आप भी जो है इस दौरान यात्रा करें, इसका जो है विशेष लाभ मिलता है। लेकिन किसी भी तरह के मांगलिक कार्य करने से लोगों को मना किया जाता है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।